वेल्कमँ फ्रेंट्स टुव नियुक्त हिंदी चैनल और आज हम बात करते हैं कि फिल्म एक्स प्रोथी काम्रे के बारे में Fugee ने development announcement की अपने X-Pro3 camera की इनिसली तो उन्होंने कोई भी details नहीं दिया है हाला कि कई सारी rumored specification है वेब पर और मैं कुछ links भी डाल दूँगा description में अगर आपको interest है rumored specs देखने में हिलाल हम बात करेंगे Fugee Film X-Pro3 की images की जो कि Fugee Film ने show off किया development announcement के दोरान उसमें सबसे ज़्यादा जो noticeable बात थी वो थी उसकी display screen rest of the design काफी अच्छी है लेकिन जो display screen है वो काफी irritating लगी सबसे पहली और अच्छी बात display screen के बारे में कि वो dual display screen है वो double sided dual display screen है जो front facing side है screen का वो compact screen है वहाँ पे आपको film stickers दीखेंगे आप कौन से film simulation को currently उसका sticker दीखेगा basic settings भी दिख सकती है second जो display है जो की hidden display है जो camera के तरफ रहेगा और वो सिर्फ 90 degree ही tilt होगा वो main display है live view display है जो live view display है वो अगर आप 90 degree tilt करते हैं तो उससे जादा tilt होगा भी नहीं दूसरी पात कि उसके जो wire लगी होई है wire cable हो काफी short है ज्यादा आप tilt भी करेंगे तो ब्रेक डाउन हो जाएगी और वो unusable कर देगी इंटायर डिस्पले को ब्रेक होने के बाद तो अच्छी बात नहीं है तो मेरा यह मानना है कि इस बार चेंज़ की हैं डिजाइन के महामले वह काफी ना पसंद है मुझे क्योंकि सबसे बड़ा रीजन यह कि जो लाइव डिस्पले उसे हाइड क्यों किया गया है हाला कि उन्होंने अपने प्रेस रिलीज में भी कहा है कि वह ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं कि फोटोग्राफर सुनके व्यूफाइंडर की यूज करें इंस्टेड ऑव डिस्पले यह अच्छी बात है लेकि च्वाइस फोटोग्राफर के ऊपर होनी चाहिए कि वो स्क्रीन में या तो पिर चाहिए तो रोटेट करके लाइव डिस्पले को इंजॉय करें उससे टच अन सूट करें या फिर इन जेनरल यंग जनरेशन और फोटोग्राफर लाइव डिस्पले ही प्रिफर करते हैं मोस्ट अब तब कि इससमांगी जिए शनलाइट है डिस्प दिस्पले यूज़ करना चाहते हैं हमके दीस टिसपले बनाई है ऐसी लिम टेड डिस्प्ले बनाई है कि उससे आप NOS प्रैक्टिकल और शिच्पैसर में नहीं कर सकते हैं सो यह डिजाइन को अन्होंने अक्सवाइब्स तिकिया यह मुझे नहीं पता लेकिन यह जो 90 degree की limited flipping screen है यह Fujifilm X-Pro3 camera की reach को बहुत ही limited कर देगी हो सकता है Fujifilm अपने user space को जान रहा है बहुत अच्छी बात है वो जान रहा है और उनके लिए camera बना रहा है लेकिन अगर वो चाहते हैं कि नई users उन से जुड़े Can-Nikans के camera यूज़ करने वाले users उन से जुड़े Sony के camera यूज़ करने वाले users उन से जुड़े तो उन्हें के लिए एक versatile flagship camera बनाना चाहिए एक versatile still shooting flagship camera ना कि ऐसा camera जो कि कुन चंद photographers को पसंद हो जो 1960s और 70s और 80s में सूट करते थे सिर्फ viewfinder के थूँ मैं यह सिर्फ कर रहा हूँ कि अगर digital photography आपको एक टूल देता है camera का जो display screen है बहुत ही अच्छी टूल है आपके लिए आप photo session आप photo खीषते हैं आपके पास दो सेकेंड का time रहता इन जर्डरल जो default setting रहती कि आप अपने शॉट को review करें review करते से मान लीजे आपको कुछ अटपटा से लगा मान लीजे आपके composition में आपको लगा कि यह change हो तो काफी अच्छा हो जाएगा तो आपने तुरत वो change की फिर से करें अधर्वाइस यह कामरा बहुत ही लिम्टेट लोगों के पास जाएगा और इसकी जो market demand रहेगी वो काफी लिम्टेट ही रह जाएगा अट लिस्ट आप वेरी अंगल दिस्पे नहीं डाल सकते हैं तो 180-degree treating touch screen नहीं डाल देजेगे but having a 90-degree flippable screen is not usable for most of the photographers out there तो मैं यही विस्करोंगा कि अगर उच्छा है तो change कर ले जितनी जल्द हो सके announcement के पहले otherwise it will be very limited camera for limited number of photographers इस वीडियो को देखने के लिए बहुद ही धन्यवाद कोई question है तो comment box में ज़रूर उड़ा लगा हो यह यह वीडियो तो like दे और इस चैनल को subscribe करें थांक यू वरी मच्छ